शुभ संध्या, मैं नीलाक्षी मलिक आप सभी का स्वागत करती हूं और बड़ी खबर आ रही है कि राज्यसभा से Modi सरकार को एक बहुत बड़ी खुशखबरी मिल सकती है। जी हां, अब लटके विधेयकों को पास कराने में आसानी होगी क्योंकि NDA के पास बहुमत के करीब पहुंच चुका हाल ही में टीडीपी के चार सांसदों और इंडियन नेशनल लोकदल के एक BJP में शामिल होने के बाद NDA का दबदबा बढ़ गया है। इन पांच सांसदों को मिलाकर वर्तमान में BJP के पास राज्यसभा में छिहत्तर सांसद हो गए हैं। अमित शाह और स्मृति ईरानी के lok sabha चुनाव जीतने और राज्यसभा से इस्तीफा देने के बाद गुजरात की दोनों राज्यसभा सीटों पर BJP की जीत सुनिश्चित है। इसके साथ ही ओडिशा में एक राज्यसभा सीट पर BJP को जीत मिलना तय है। संसद के इसी सत्र में राज्यसभा में उपचुनाव के बाद BJP के सांसदों की संख्या छिहत्तर से बढ़कर उनासी पहुंच जाएगी। राज्यसभा के सुभाष चंद्रा, अमर सिंह, परिमल नाथवानी और Modi सरकार को चार निर्दलीय सांसदों का भी समर्थन हासिल है। Narendra जादव, स्वप्न दास गुप्ता और मैरी कॉम तीन मनोनीत राज्यसभा सांसद भी NDA के साथ हैं। राज्यसभा में NDA के अन्य सहयोगी दलों के सांसदों की संख्या इस प्रकार है: जेडीयू छह, शिवसेना तीन, अकाली दल तीन, सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट एक, एजीपी एक, बोडो पीपल फ्रंट एक, आरपीआई एक, निर्दलीय चार, मनोनीत तीन, एलजेपी से रामविलास पासवान को मिलाकर 116 सांसद हैं। NDA को बहुमत के लिए सात और सांसदों की जरूरत राज्यसभा में सदन को कुल संख्या 250 की है, यानी बहुमत के लिए 123 सांसद चाहिए और NDA को राज्यसभा में बहुमत के सात अन्य सांसदों की जरूरत है। BJP के रणनीतिकारों का मानना है कि बीजेडी के पांच, वाईएसआरसी के दो, नागा पीपल फ्रंट एक, टीआरएस के छह सांसदों का समर्थन BJP को अलग-अलग बिलों और अलग-अलग मुद्दों पर मिलता रहेगा। दूसरी तरफ राज्यसभा में यूपीए में कांग्रेस के 48, आरजेडी के 5, एनसीपी के 4 और केरल कांग-, केरल कांग्रेस के 1, जेडीएस 1, आईयूएमएल 1, मनोनीत सांसद केटीएस तुलसी को मिलाकर कुल इकसठ सांसद हैं। राज्यसभा में NDA के विरोध में और समय-समय पर मुद्दों पर यूपीए के समर्थन करने वाले दल TMC 13, Samajwadi party 13, CM सीपीएम पाँच, BSP चार, डीएमके तीन, आम आदमी पार्टी तीन, टीडीपी दो, पीडीपी दो, वीरेंद्र कुमार और रीता व्रता बनर्जी निर्दलीय दो सांसद हैं, जिनकी संख्या कुल सैंतालीस है। 2020 में ही बहुमत से ज्यादा सीटें lok sabha चुनाव के नतीजों के बाद कई राजनीतिक पंडितों का मानना था कि lok sabha में NDA को भले ही 2019 के आम चुनाव में 2014 की तुलना में बड़ा बहुमत मिला है, लेकिन PM Modi के नेतृत्व में NDA को राज्यसभा में 2022 तक बहुमत मिल पाएगा। लेकिन जिस तरह से सत्रहवीं lok sabha के पहले संसद सत्र की शुरुआत में ही टीडीपी और आईएनडीएलपी के पांच राज्यसभा सांसदों को BJP में शामिल कराकर सदन में अपनी संख्या इकहत्तर से छिहत्तर कर ली है, इससे साफ है कि NDA को राज्यसभा में 2020 में ही बहुमत से ज्यादा सीटें हो जाएंगी। और 2020 में राज्यसभा में बहुमत मिलने के बाद Modi सरकार BJP के धारा 370, आर्टिकल 35 ए और राम मंदिर जैसे मुद्दों को लेकर संसद में ऐतिहासिक रूप से आगे बढ़ेगी। दूसरी खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बताते हैं कि अमेरिकी दबाव के बावजूद भारत के रूस के साथ हथियार खरीद के सौदे जारी हैं। ताजा सौदा एंटी टैंक मिसाइल स्ट्रम अटाका की खरीद का हुआ है। 200 करोड़ रुपए के इस सौदे में रूसी कंपनी को तीन महीने के भीतर मिसाइलों की आपूर्ति करनी होगी। ये मिसाइल एम आई पैंतीस अटैक हेलीकॉप्टर की फ्लीट में लगाई जाएंगी, जो रण के मैदान में कम ऊंचाई से दुश्मन पर हमला करने में सक्षम है। स्ट्रम अटाका की खरीद आपात स्थिति के प्रावधान के तहत की जा रही है। इस तरह के सौदों में हस्ताक्षर होने और भुगतान होने के तीन महीने के भीतर माल की आपूर्ति करनी होती है। पुलवामा हमले के बाद भारत ने पाकिस्तान में घुसकर बालाकोट पर हवाई हमला किया था। 27 फरवरी को पाकिस्तान ने जवाबी हमले की कोशिश की थी। इस बात की तैयारी भारत पहले से ही कर लेना चाहता है, इसलिए इस सौदे में कोई भी रुकावट नहीं आएगी। YOgi सरकार ने सभी अधिकारियों के लिए नया फरमान जारी किया है। नए फरमान में जारी करते हुए Yogi adityanath ने कहा है कि इस फरमान के बाद कोई भी अधिकारी बिना परमिशन के किसी भी तरीके का गिफ्ट नहीं ले सकता। अधिकारियों के लिए यह फरमान अतिरिक्त मुख्य सचिव महेश गुप्ता द्वारा जारी किया गया है। इस फरमान के मुताबिक कोई भी शख्स सचिवालय या दूसरी सरकारी इमारतों में किसी भी प्रकार का गिफ्ट नहीं स्वीकार कर सकता। सरकार का मानना है कि गिफ्ट एक तरह का घूस लेने का तरीका है, इसलिए यह फरमान जारी करते हुए साफ-साफ कह दिया गया है कि बिना परमिशन के किसी भी सरकारी अफसर को गिफ्ट लेने की सख्त मनाही है।
माना जाता है कि गिफ्ट सरकारी कर्मचारियों को घूस देने का अच्छा साधन है। इसी को देखते हुए Yogi adityanath सरकार ने यह आदेश दिया है, पर इस आदेश पर क्लास थ्री लेवल के लोगों का भी विचार आया है। उन्होंने कहा है कि बड़े-बड़े आईएएस ऑफिसर्स के गिफ्ट उनके घर तक पहुंचते हैं। अगर YOgi सरकार इस मामले में कुछ कर ही रही है तो उनको उनके घर पहुंचने वाले गिफ्ट के मामले में भी कुछ देखना चाहिए, जबकि हमें सिर्फ गिफ्ट के नाम पर सिर्फ और सिर्फ एक मिठाई का डिब्बा दिया जाता है, जबकि उनके आईएएस अफसर के घर में महंगे-महंगे गिफ्ट पहुंचे जाते हैं। मुख्यमंत्री Yogi adityanath के इसके अलावा सरकारी इमारतों में आग्नेयास्त्रों की भी एंट्री को बैन कर दिया गया है। जी हां, कई विधायक और ठेकेदार अपने व्यक्तिगत सुरक्षा कर्मियों के साथ सरकारी इमारतों में अक्सर देखे जाते हैं और इन सुरक्षा कर्मियों को राइफल और पिस्तौल के साथ देखा जाता है, जो कि एक बहुत ही डरावना दृश्य है। आधिकारिक सूत्रों ने कहा है कि सुरक्षा कर्मियों को अब गेट पर ही अपने आग्नेयास्त्रों को जमा कराने के लिए कहा जाएगा। मुख्यमंत्री सरकार ने कार्यालयों में गुटखा और पान खाने पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया है। जो लोग इसे चबाते हुए पाए जाएंगे उन पर पाँच सौ रुपये का जुर्माना लगाया जाएगा। आपको बता दें कि पहले भी YOgi सरकार ने अधिकारियों के मोबाइल फोन पर बैन लगाया था और सरकारी कर्मचारियों को नौ बजे यानी कि नियम से नौ बजे पर दफ्तर आने की सलाह भी दी थी।
आज आरटीआई से बड़ा खुलासा हुआ है। दिल्ली में अपने आप को राजा हरिश्चंद्र मानने वाले, बताने वाले, ईमानदारी का सर्टिफिकेट बांटने वाले केजरीवाल ने किया है 2000 करोड़ का घोटाला। आपने सही सुना, जो एक बार शीला दीक्षित को अंदर डालने वाले थे, उनके पास 300 पन्ने थे उनके खिलाफ, लेकिन उनके साथ पीठ पीछे हाथ मिलाया। अब उन्हीं की तरह बड़े-बड़े घोटाले करने लग गए हैं। आपको बता दें कि जिस एजुकेशन व्यवस्था को सुधारने की बात करने वाले केजरीवाल अब खुद उसी को लूटने लगे हैं। 2000 करोड़ का घोटाला, वो भी बहुत बड़ा घोटाला। आज मनोज तिवारी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके आरटीआई के हवाले से ये बड़ा घोटाला पकड़ा है। आपको बता दें, अच्छे अच्छे होटल के कमरा भी ज़्यादा से ज़्यादा पाँच हज़ार रुपये स्क्वायर फीट से ज़्यादा नहीं बनता, लेकिन केजरीवाल सरकार स्कूल का कमरा साढ़े आठ हज़ार रुपये स्क्वायर फीट बनवा रही है। यह दिल्ली का जनता के टैक्स का पैसा चोरा जा रहा है। तो ये बहुत बड़ा घोटाला है, बहुत बड़ा घोटाला पकड़ा गया है। अब वैसे भी केजरीवाल की बुरी गर्त हो चुकी है, दिल्ली में उनका सफाया lok sabha चुनाव में हो चुका है। अब जो ईमानदारी का सर्टिफिकेट बांटने वाले विरोधियों को हर बात पे भ्रष्टाचारी बताने वाले अब खुद इतने बड़े भ्रष्टाचार में पकड़े गए हैं और खुद अब वो बोल रहे हैं कि अगर मैं भ्रष्टाचारी हूं तो मेरे को जेल भेज के दिखाओ। लेकिन केजरीवाल का टाइम आएगा, वो जेल भी जाएंगे, लेकिन वही बात बोलेंगे कि सब मिले हुए हैं, सब Modi जी की साजिश है, Modi जी की पुलिस मिली हुई है, पुलिस हमारे अंडर कर दो। ये बात Arvind Kejriwal की अब पचने वाली नहीं है। Arvind Kejriwal पर चुनाव से पहले ये बहुत बड़ा खुलासा है। आरटीआई ने खुलासा किया है, 2000 करोड़ का घोटाला पकड़ा गया है। अब Arvind Kejriwal की लुटिया डूबने वाली है दिल्ली से। केजरीवाल अपना बोरिया बिस्तर बांध के कहीं और चला जाए, क्योंकि अब आरटीआई पर धरना देने वाले केजरीवाल अब आरटीआई से उनको बेनकाब कर दिया है। ये बहुत बड़ा घोटाला, बहुत बड़ा पाप कर दिया है केजरीवाल ने, बच्चों को ही लूट डाला है।